नमस्कार, sulabh tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रचना मिश्रा और आप देख रहे हैं गुड न्यूज़। गुड़गांव में स्कूल न जाने वाले बच्चों के लिए खास मुहिम शुरू की गई है, जिसके तहत स्कूल नहीं जाने वाले या पढ़ाई बीच में छोड़ देने वाले बच्चों को bridge course के माध्यम से शिक्षा की मुख्य धारा में जोड़ा जाएगा। इस सूची में गुड़गांव से पैंतीस सौ छात्रों के नाम शामिल हैं। शिक्षा विभाग ने ऐसे छात्रों के लिए कदम नामक बुक्स को तैयार किया है। इसके माध्यम से छात्रों को पिछली क्लास और वर्तमान सेशन के कोर्स को कवर करवाने के लिए bridge course करवाया जाएगा। District project coordinator Indu Bokan के मुताबिक गुड़गांव में ऐसे छात्रों की संख्या पैंतीस सौ के करीब है और अब इन छात्रों को सर्दियों की छुट्टियों के बाद स्कूल खुलने के साथ ही बुक्स दे दी जाएंगी। इसके साथ ही शिक्षकों की जिम्मेदारी होगी कि वो इन एक्टिविटी बुक्स के माध्यम से छात्रों को सिलेबस कवर करवाएं। पुरानी दिल्ली का नाम जहन में आते ही पतली सकरी गलियां और कूड़े के ढेर आंखों के सामने घूमने लगते हैं। इन्हीं में से एक है सकरे कूचों की तरह ही कटरा गोकुल शाह, जिसमें जगह जगह पर कूड़े के पहाड़ नजर आते थे, दीवारों पर पान की पीके और हवा में बदबू घुली रहती थी। आज इस कूचे में न सिर्फ ताजगी का एहसास होता है, बल्कि अब दीवारों पर वर्टिकल गार्डन नजर आते हैं। हर कोने में नीले हरे रंग के डस्टबिन दिखाई देते हैं। गली के दुकानदार मोहसिन मिर्जा के मुताबिक अब इस गली से गुजरते समय आपको नाक नहीं ढकनी होगी। पहले और अब में बहुत अंतर हो गया है और ये सब किसी सरकारी मदद या कोशिशों से संभव नहीं हुआ है, बल्कि युवाओं के एक ग्रुप ने ये काम किया है। इन लोगों का शुरुआती मकसद था बेघरों को गोद लेना। इनके प्रोजेक्ट में तब बदलाव आया जब गोद लिए गए लोगों को राजधानी के ऐतिहासिक महत्व के बाजार सीताराम जैसे इलाके को स्वच्छ बनाने का काम कर दिया गया। उत्तर प्रदेश के लखनऊ में मोहनलालगंज के जूनियर हाई स्कूल कुसमौरा में सातवीं में पढ़ने वाला बारह साल का दिव्यांग आदर्श पैरों से कलम पकड़कर फर्राटे से लिखता है। चार साल की उम्र में दिमागी बुखार होने पर उसके शरीर का ऊपरी हिस्सा नाकाम हो गया था, लेकिन माता पिता ने हिम्मत नहीं हारी, उसे स्कूल भेजते रहे। वो थोड़ा थोड़ा सीखता रहा और इस साल जूनियर हाई स्कूल में दाखिला मिला तो वहाँ के शिक्षकों ने भी उसका पूरा ख्याल रखा और हर तरह से उसकी मदद की और यही कारण है कि वो अपने पैरों से फर्राटेदार तरीके से लिखने का काम करता है। उसने हिम्मत नहीं हारी और यही सबके लिए एक मिसाल है। इसी के साथ गुड न्यूज़ में इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। लगातार खबरों के लिए देखते रहिए sulabh tv. नमस्कार।
हमारी वीडियोस को देखने के बाद लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।